नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से और जीएस पेपर थ्री से भी इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, एफसीआई यानी फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया हमारे देश में नोडल एजेंसी है। फूड ग्रेन्स को प्रोक्योर करना हो, स्टोर करना हो, मूव करना हो, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन या फिर इवन बफर स्टॉक्स की मेंटेनेंस है, इन सब चीज़ों के लिए नोडल एजेंसी जो है वो है food corporation of India. FCI के द्वारा देखो ओपन प्रोक्योरमेंट किया जाता है, जैसे वीट है, राइस है, इनके लिए सरकार के द्वारा एमएसपी डिक्लेयर कर दिया गया है। तो अगर किसान की फसल सर्टेन क्वालिटी पर खरा उतरती है तो एफसीआई मना नहीं कर सकती किसान को कि हम आपकी फसल को नहीं प्रोक्योर करेंगे, उन्हें करना पड़ेगा। मतलब कोई भी किसान तय एमएसपी पर अपनी फसल बेच सकता है एफसीआई को। वैसे काफ़ी जगहों पर स्टेट गवर्नमेंट के एजेंसीज और राइस मिलर्स के द्वारा भी प्रोक्योरमेंट किया जाता है एफसीआई के बिहाफ से। ग्रेन्स को मूव किया जाता है सरप्लस स्टेट से उन स्टेट्स में जहां पर डिस्ट्रीब्यूशन होता है ज़्यादा पीडीएस की सहायता से। जैसे देखो हरियाणा, पंजाब, इन राज्यों में ज़्यादा प्रोडक्शन होता है फूड ग्रेन्स का, लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन उतना ज़्यादा नहीं होता। पीडीएस शॉप्स उतनी ज़्यादा नहीं है जितने की छत्तीसगढ़ या फिर दूसरी राज्यों में है। तो यहाँ से फूड ग्रेन्स मूव होता है उन राज्यों में जहाँ पर फूड ग्रेन्स की कमी है, और इसीलिए बफर स्टॉक्स को मेंटेन किया जाता है। बफर स्टॉक्स को वैसे देखो मेंटेन करने के और भी काफ़ी सारे रीजंस हैं। जैसे अब कल को इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई, वीट की या फिर राइस की कमी हो गई, तो एफसीआई के द्वारा जो फूड ग्रेन्स स्टोर करके रखा जाता है यानी बफर मेंटेन किया जाता है, उसे रिड्यूस कर दिया जाएगा। मतलब फूड ग्रेन्स को मार्केट में रिलीज कर दिया जाएगा ताकि इन्फ्लेशन कम हो जाए। एक सरकार का मकसद ये भी होता है ओपन प्रोक्योरमेंट का कि किसानों को डिस्ट्रेस में अपनी फसलों को सेल ना करना पड़े। किसान बड़ी मेहनत से अपनी फसल को उगाता है, काफ़ी लागत आती है, तो अगर किसानों को फसलों के उचित दाम नहीं मिलेंगे तो एग्रीकल्चर सेक्टर में और ज़्यादा स्ट्रेस आ जाएगा। तो ओपन प्रोक्योरमेंट सिस्टम है हमारे देश में। लेकिन देखो दिक्कत ये है, दो तीन जो फसलें हैं जैसे वीट, राइस, इन्हीं का प्रोक्योरमेंट किया जाता है। ज़्यादातर जो फसलें हैं उनका प्रोक्योरमेंट नहीं किया जाता है। उनके लिए सरकार एमएसपी तो अनाउंस कर देती है, लेकिन प्रोक्योरमेंट उनका नहीं होता है। अब सरकार काफ़ी सारी स्कीम्स लेके आई है, देखना होगा वो स्कीम्स कितनी इफेक्टिव हैं। जैसे प्रधानमंत्री अन्नदाता स्कीम, जिसमें यूँ कहा जा रहा था कि हम प्राइस डेफिशिएंसी सिस्टम लागू करेंगे, मतलब जो एमएसपी हमने अनाउंस किया है और मार्केट में जितना प्राइस है फसलों का, दोनों के बीच में जो डिफरेंस होगा वो किसानों को दे दिया जाएगा सरकार के द्वारा।
खैर, इस प्रकार से फूड ग्रेन्स का मैनेजमेंट होता है हमारे देश में। अब इश्यूज की बात कर लेते हैं। सबसे पहला तो इशू है लैक ऑफ स्टोरेज। एफसीआई देखो काफ़ी सारा फूड ग्रेन प्रोक्योर कर लेती है, लेकिन स्टोरेज के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होता। फिर उसके बाद इस प्रकार की तस्वीरें देखने को मिलती हैं, पानी इकट्ठा हो गया और अनाज जो है वो सड़ रहा है। ये काफ़ी दुखद होता है क्योंकि एक तरफ कल परसों आपको याद होगा हंगर इंडेक्स रिलीज हुआ था, हमारी रैंक जो है 102वीं है और ऊपर से इतना सारा अनाज सड़ के यूं ही खराब हो जाता है। तो ये कहीं ना कहीं मिसमैनेजमेंट है, मतलब रिसोर्सेज की कमी नहीं है, रिसोर्सेज को हम अच्छे से मैनेज नहीं कर पा रहे हैं। तो पहला जो प्रॉब्लम है वो है लैक ऑफ स्टोरेज। उसके बाद है फूड इन्फ्लेशन। देखो एफसीआई ज़्यादातर जो फूड ग्रेन्स हैं वो प्रोक्योर कर लेती है, मार्केट में फूड ग्रेन्स की कमी हो जाती है और जिस चीज़ की कमी हो जाती है उसके दाम बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट है एक्सेस ऑफ बफर स्टॉक्स। वैसे देखो एफसीआई को एक निश्चित बफर स्टॉक मेंटेन करना होता है और उससे ज़्यादा अगर फूड ग्रेन्स एफसीआई के पास आ गए हैं तो उसे रिलीज करना होता है, लेकिन <coughs> सॉरी बफर स्टॉक बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है एफसीआई के पास और टाइमली जो ज़्यादा बफर स्टॉक होता है उसे मार्केट में रिलीज नहीं किया जाता। नेक्स्ट है poor quality of food grains and higher wastage. काफ़ी बार तो देखो गवर्नमेंट ने क्वालिटी के जो स्टैंडर्ड्स डिसाइड किए हैं उससे खराब क्वालिटी का फूड ग्रेन एफसीआई के द्वारा प्रोक्योर कर लिया जाता है और काफ़ी सारा वेस्टेज भी हो जाता है। जब ऐसी चीज़ें होंगी तो फूड ग्रेन्स तो वेस्ट होगा ना। नेक्स्ट है हाई कॉस्ट फॉर गवर्नमेंट। देखो गवर्नमेंट यानी एफसीआई इतने बड़े स्केल पे फूड ग्रेन्स को प्रोक्योर करती है, बाद में उसको स्टोर करके रखना और किसानों को तो उचित दाम दिए जाते हैं, लेकिन बाद में पीडीएस शॉप्स की सहायता से सस्ता अनाज दिया जाता है गरीब लोगों को, तो गवर्नमेंट पर बहुत ज़्यादा खर्च आता है, इकोनॉमिक बर्डन हमारा काफ़ी बढ़ जाता है, जो लास्ट पॉइंट है। उसके बाद है मार्जिनलाइजेशन ऑफ प्राइवेट ट्रेड। देखो फूड ग्रेन्स की मैनेजमेंट में सारा काम तो गवर्नमेंट कर रही है। शुरुआत में एमएसपी गवर्नमेंट अनाउंस कर रही है, फूड स्टोरेज गवर्नमेंट कर रही है, बाद में डिस्ट्रीब्यूशन भी गवर्नमेंट कर रही है। प्राइवेट सेक्टर का तो रोल बहुत ही कम है इस पूरी प्रोसेस में। और अगर देखो प्राइवेट सेक्टर को शामिल किया जाए तो एफिशिएंसी ज़्यादा आएगी और कॉम्पिटिटिवनेस भी ज़्यादा आएगी। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है अनकॉम्पिटिटिव एक्सपोर्ट। देखो एमएसपी अगर हमारे देश में ज़्यादा होगा तो किसान तो अपनी फसल एफसीआई को ही दे देंगे ना, एक्सपोर्ट तो होगा नहीं फसलों का। तो इस प्रकार से जो फूड ग्रेन्स का मैनेजमेंट होता है एक्सपोर्ट का स्कोप कम रह जाता है। नेक्स्ट है करप्शन। हाल ही में एक रिपोर्ट रिलीज हुई थी जिसमें कहा गया था 40 से 60 परसेंट जो फूड ग्रेन्स हैं, हालांकि ये आंकड़ा काफ़ी ज़्यादा था, 40 से 60 परसेंट जो फूड ग्रेन्स है जो प्रोक्योर किया जाता है एफसीआई के द्वारा वो तो ब्लैक मार्केट में पहुंच जाता है। तो आंकड़ा गलत हो सकता है, लेकिन ये बात सच है करप्शन काफ़ी ज़्यादा होता है फूड ग्रेन्स की मैनेजमेंट में हमारे देश में।
इकोनॉमिक बर्डन का पॉइंट हमने डिस्कस कर ही लिया। तो ये इश्यूज हैं हमारे देश में फूड मैनेजमेंट में। अब कुछ सजेशंस की बात करते हैं। सबसे पहला सजेशन, देखो सरकार जो एमएसपी अनाउंस करती है वो इस प्रकार से अनाउंस करे कि एक्सपोर्ट हमारे देश में फसलों का ज़्यादा हो, ना कि ज़्यादा किसान ललायित हो, अट्रैक्ट हो एफसीआई को अपना फूड ग्रेन देने में। समझ गए? आप एमएसपी का इस्तेमाल कीजिए एक्सपोर्ट को अट्रैक्टिव बनाने के लिए। नेक्स्ट है प्लेस प्राइस डेफिशिएंसी पेमेंट, मतलब मार्केट में जो फसलों का दाम है और एमएसपी दोनों के बीच में जितना डिफरेंस है वो किसान को डायरेक्ट दे दिया जाए उसके खाते में, ये ज़्यादा बेहतर ऑप्शन है, या फिर डायरेक्ट इनकम सपोर्ट ज़्यादा बेहतर ऑप्शन है बजाय के वाइड स्केल प्रोक्योरमेंट के। नेक्स्ट है बफर स्टॉक अगर देखो ज़्यादा हो जाता है तो उन्हें गरीबों को दे देना चाहिए। इवन मंथली कोटा गरीबों का अगर पूरा हो भी जाता है, मतलब कुछ गरीब लोग ऐसे हैं जो ऑलरेडी स्कीम्स का लाभ उठा रहे हैं, तो उनका कोटा इंक्रीज कर देना चाहिए बजाय इसके कि बफर स्टॉक जो है वो वेस्ट होता रहे एफसीआई के गोडाउन्स में। उसके बाद डिसेंट्रलाइज्ड प्रोक्योरमेंट सिस्टम, देखो हरियाणा पंजाब जैसे जो राज्य हैं यहाँ पर फूड ग्रेन्स की कमी नहीं है, मतलब पीडीएस में डिस्ट्रीब्यूशन के लिए इतना अनाज चाहिए भी नहीं, तो क्यों ना यहाँ पर इन स्टेट्स में राज्यों को जिम्मेदारी दे दी जाए कि भैया आप अपने आप से फूड ग्रेन्स को प्रोक्योर कर लो और फूड ग्रेन्स को डिस्ट्रीब्यूट कर लो, तो इससे एफसीआई का काम काफ़ी आसान हो जाएगा। अब देखो शांता कुमार कमेटी एक गठित की गई थी हमारे देश में फूड मैनेजमेंट के इशू में इशू पर रिकमेंडेशंस देने के लिए, तो इन्होंने काफ़ी सारी अच्छी रिकमेंडेशंस दी थी। पहली रिकमेंडेशन जो हमने अभी अभी डिस्कस की, पंजाब हरियाणा जैसे जो राज्य हैं यहाँ पर तो प्रोक्योरमेंट की जिम्मेदारी स्टेट गवर्नमेंट्स को ही दे देनी चाहिए, जबकि eastern states UP, Bihar, West Bengal, Assam, यहाँ पर ज़्यादातर जो किसान हैं वो छोटे हैं, मंझले हैं, इन स्टेट्स में ऑपरेशंस चलाने पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए एफसीआई को। उसके बाद शांता कुमार कमेटी की रिकमेंडेशन ये है प्रोक्योरमेंट पेमेंट सिस्टम। देखो नेगोशिएबल वेयर हाउस रिसिप्ट, इस सिस्टम में क्या होता है, मान लीजिए कोई ऑथराइज्ड स्टोरेज इंफ्रास्ट्रक्चर है, मतलब कोई गोडाउन है और जो एफसीआई द्वारा ऑथराइज्ड है, यहाँ पर किसान अपनी फसल लेके जाएगा या स्टोर करेगा, बदले में जो ऑपरेटर है वो किसान को एक रिसिप्ट दे देगा और उस रिसिप्ट की सहायता से किसान बैंक से लोन ले सकेगा। समझ गए? फायदा क्या होगा इससे? इससे फायदा देखो ये होगा कि काफ़ी बार किसानों को ना मजबूरी में अपनी फसल बेचनी पड़ जाती है, उनको पैसों की जरूरत होती है, तो इस प्रकार के गोडाउन्स में किसान अपनी फसल स्टोर करके रखेंगे और जब उचित दाम मिलेगा तभी बेचेंगे, और लोन तो किसानों को मिल ही जाएगा क्योंकि गोडाउन्स में फसल को स्टोर करने पर उन्हें रिसिप्ट मिली है और उस रिसिप्ट के आधार पर बैंक उन्हें लोन दे सकेंगे। तो इस सिस्टम को पॉपुलराइज किया जाए, ऐसा शांता कुमार कमेटी के द्वारा कहा गया था।
नेक्स्ट है बफर स्टॉक। देखो आप लिमिटेड ही मेंटेन करो, बहुत ज़्यादा आप बफर स्टॉक ना मेंटेन करो, इसका कोई फ़ायदा नहीं होता। अगर अर्जेंट आवश्यकता पड़ भी जाए तो अब वैसी आवश्यकता नहीं है कि हमें बाहर से इंपोर्ट नहीं कर सकेंगे। वो टाइम अलग था नाइनटीन सिक्सटीज़ का, जब बाहर से इंपोर्ट करना मुश्किल होता था। आज के समय में बाहर से फूड ग्रेन्स को इंपोर्ट करना बहुत ज़्यादा आसान है और काफ़ी केसेस में तो सस्ता फूड ग्रेन से इंपोर्ट हो जाता है, मतलब हमारे देश के अंदर जो दाम है उससे भी सस्ता। उसके बाद स्टोरेज रिफॉर्म्स, स्टोरेज संबंधित रिफॉर्म लाने होंगे। देखो जो ग्रेन को स्टोर करने के लिए वेयर हाउसेस चाहिए उनकी आउटसोर्सिंग कर, कर देनी चाहिए स्टेट वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशंस को या फिर प्राइवेट सेक्टर प्लेयर्स को। नेक्स्ट है प्राइवेट एंटरप्रेन्योर गारंटी स्कीम। ये इस स्कीम के तहत पीपीपी यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड के अंतर्गत ज़्यादा से ज़्यादा गोडाउन्स कंस्ट्रक्ट किए जाएं। नेक्स्ट है ग्रामीण भंडारण योजना। इस योजना के तहत सब्सिडी दी जाती है ताकि रूरल इलाकों में गोडाउन्स रिनोवेट किए जाएं या फिर नए बनाए जाएं। उसके बाद स्टोरेज से संबंधित पॉइंट्स आते हैं। जैसे देखो इस प्रकार से अनाज स्टोर होता है ना, एक प्लास्टिक बैग की सहायता से इन बोरियों को ढक दिया जाता है, काफ़ी वेस्टेज हो जाता है। वेस्टर्न कंट्रीज़ में अनाज को इस प्रकार से स्टोर करके रखा जाता है और इन्हें कहा जाता है सिलोज। समझ गए? मतलब बोरियों में अनाज स्टोर करके ना रखा जाए और ट्रांसपोर्ट अगर किया जाए तो कंटेनर में किया जाए। ये देखो आप पॉइंट यहां पर देख सकते हो, सिलोज में अनाज को स्टोर करके रखा जाए बड़े-बड़े स्टील के वेसल्स में, और मैकेनाइज्ड वे में ज़्यादा अनाज को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाया जाए। आपने काफ़ी बार देखा होगा कि बोरियों को मजदूर एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाते हैं, तो इस पूरी प्रोसेस में मैकेनाइजेशन ज़्यादा से ज़्यादा आना चाहिए। रेल कनेक्टिविटी होनी चाहिए वहाँ पर जहाँ पर ये बड़े-बड़े स्टील के सिलोज होंगे, ताकि अनाज को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना बहुत ज़्यादा सस्ता हो जाए। डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो कंप्यूटराइजेशन होना चाहिए पूरी प्रोसेस में, ताकि अनाज के बीच में चोरी ना हो सके और चोरी हुआ अनाज ब्लैक मार्केट में ना पहुंच सके। एमएसपी पॉलिसी हमारी इस प्रकार से होनी चाहिए कि वीट और राइस को ही तवज्जो ना मिले, दूसरी फसलों को भी तवज्जो मिले और एक्सपोर्ट इससे बढ़े। सबसे लास्ट में प्रोएक्टिव हमारी लिक्विडिटेशन की पॉलिसी होनी चाहिए, ताकि जैसे ही बफर स्टॉक थोड़ा सा बढ़े अपने आप मार्केट में बफर स्टॉक को रिलीज कर दिया जाए एक प्री डिसाइडेड मैकेनिज्म की सहायता से। तो ये हमने शांता कुमार कमेटी के द्वारा जो रिकमेंडेशंस दी गई थी उन्हें डिस्कस किया। तो हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.